नमस्कार प्यारे बच्चों अब इस फूडियो में हम दोसों का अभाज ये गुणंद खंड कैसे करते हैं यह सिखेंगे अभाज ये गुणंद खंड करने के लिए हमें क्या चाहिए अपने अभाज ये संख्याएं चाहिए दो, तीन, पांथ, साथ, एक से लेकर दस तक की संख्याएं ये आपकी अभाज ये संख्याएं प्राइम नमबर तो बच्चों सरपरतम हम क्या करते हैं अबना इसमें दो का भाग करते हैं अभाज ये गुणंद कंड का मतलब क्या होता है किसी भी संख्याएं को अभाज ये संख्याएं के गुणंद फल के रूप में लिखना मैं उस पर अंदर के चलिए आगे शुरू करते हैं अन्य वीडियो देखनें के लिए हमारे चैनल की प्लेडिस्ट पर विजिट करोई तो देखें कि 2 का भाग ये क्या हम ये माइनस कि किया जिरो और जाता है माइनस जिरो और गाया फिर साथा तक देख्यों है है फिर हम सो में चेक करते हैं दो का भाग देकर कितनी वार गया पांस दू दस माइनस किया जिरो आ गया इस जिरो को मैं यहां नीचे लेकर आए जिरो में किसी भी संक्या का भाग जिरो वार जाता है फिर माइनस किया जिरो आ गया तो यहां पर सो में दो का भाग दिया कितनी फार, ओके, फिर हम चेक करते हैं, 50 में, दो का भाग देकर, कितनी आर गया, 2 और, 2 दू, 4, माइनस किया, 1 आ गया, 0 को उपर से नीचे लिएओ, 10 में, 5, 2, 10, माइनस किया, 0 आ गया, 2 का भाग किया, मैंने 50 में, कितना मिल गया, 25, अब देखें, 25 में हमने 2 का भाग देकर विबाजे नहीं है ठीक है विबाजे नहीं का मतलब क्या होता है सेंसफल जीरो नहीं आता है तो उस इस तदिक हम क्या कहते हैं कि यह संख्या विबाजे नहीं है तो तीन का चेक्या तीन से विबाजे नहीं है पांच का चेक्या 25 में तो यह पांच वार कितना आगया 25 माइनस किया 0 आगया यानि यह आपका 25 किसे विबाजी है 5 से विबाजी है जब विबाजी नहीं होगा तो हम क्या करेंगे करम से आगे बढ़ते जाएंगे कितनी वार पांच वार फिर पांच में पांच का भाग आपका एक वार तो हमारे पास 200 के या भाज यह गुणंद खंडा आ गए जिसमें 2 कितनी वार आ रहा है एक दो तीन पांच कितनी वार आ रहा है दो बार दो तीन वार है इसको क्या लिख सकते हैं दो की घात तीन पांच दो बार है इसको क्या लिख सकते हैं पांच की घात दो